अब आईए हम लोग चलते हैं मिर्दा परिछन के बारे में जानने के लिए हमको मिर्दा परिछन के लिए आपको क्या करना है आपको जो भी आप उसके लिए आवेसे समगरी क्या होगी आपको लेना है कुरपी फावडा या प्लास्टिक उसके साथ आप ले लेंगे आप ट्रे ले लेंगे और प्लास्टिक का ठैला ले लेंगे आप एक पैन ले लेंगे धागा ले लेंगे और एक पेपर ले लेंगे जिसमें आप मिर्दा नमूना को लिख कर आप उसमें डाल सके उसके बाद एक उसका सूचक पत्र होगा आप जो भी आपका खेत है जिसे कि हमारे किसान भाई का जो भी खेत है उसमें आप क्या करेंगे आप खेत के जो आपके चारो कुने हैं उनको आपको छोड़ना है खेत के चारो कोनों को आप कैसे छोड़ेंगे उसके लिए आपको क्या करना है जिसे कि हमारे जो किसान भाई खेती करते हैं तो खेत में मतलब चार कोने होते हैं उसकी मिट्टी आपको नहीं लेनी है उसके साथ आपको अपने खेत में जो भी आपका एक हेक्टेर या दो हेक्टेर का खूमी है उसमें आप कम से कम दस से पंदरा जगा आप निसान बना लें गढ़्धा आप किस तरह बनाएंगे आप कम से कम एक बोला 15 संटीमीटर का गढ़्धा बनाएंगे और जब आप गढ़्धा बनाएंगे 15 संटीमीटर का और चार से 5 संटीमीटर चोड़ा हो वो आपका गढ़्धा उस गड़े की सारी मिटी को आपको निकाल के फेक देना है उस गड़े की सारी मिटी आप निकाल के फेक देंगे और उसके बाद आप जो भी 10-15 cm गड़ा बनाएं हैं किसी खुरपी की सहायता से उपर से लेके नीचे तक यानि कि जो आपका गड़ा है मैं आपको एक पेपर की मादें से बता दे रहा हूं जिससा कि आपको दिख रहा होगा जैसे कि यह आपका जो गड़ा बना हुआ है अगर आपको दिख रहा है जैसे यह आपका गड़ा है तो इस गड़े से यह सारी मिट्टी आपको निकाल के भेग के बाद यहां से खुर्पी के साहिता से उपर से लेके नीचे तक कि यह सारी मिट्टी को आपको खुर्च लेना है आपको फुरच लेना है और ये प्रकिरिया आप अपने खेत में आठ से दस जगां पर जो भी आपका एक से दो हेक्टियर का खेत है वहां पर आप करेंगे अगर मालेजिए आपके पास छोटा भूमी है जो आपका भूमी है वो एक हेक्टियर से कम है तो आप कम गढ़े बना सकते हैं अगर आपका भूम एक हेक्टियर या दो हेक्टियर है तब आप महां से दस से पंदरा गढ़े बनाएंगे अगर आपका भूम एक हेक्टियर से कम है एक एकड़ है तो उसमें आप चार से छे गढ़े बना कर इस जिस तरीके से हम आपको बताए है उस तरीके से अगर आपकी मिट्टी में नमी, तो नमी को आपको उसको सुखा लेना है जिस से वह सूख जाए और सूखने के बाद वो जो भी मिट्टी है उसको आप चार भाग करेंगे त्यानी कि चार जगह पर उस मिट्टी को बा ठढ़ने के बाद आप कोने मतलब सामने-सामने का इस कोने का और इस कोने का दोनों का आप मिट्टी ले लेंगे और जो एक कोने कोने की मिट्टी बची है उसको आप बाहर निकाल देंगे इस तरीके से ये प्रकिरिया आप जब तक करेंगे जब आपकी मिट्टी आधा किलो हो जाए यानि कि आप उसका जो बचा ये भाग दो भाग बचा फिर आप इसको इकठा कर लिए और फिर से आप इसका चार भाग करने के बाद आप कोने-कोने वाला भाग ले लिए और दो ग वाला भाग आप बाहर कर दीए जिसे कि अब प्रची डालेंगे उसको किसी प्लास्टिक के छैले में और उसमें जिसके हमारे जो किसान मजरा के बाद दूसरा चीज आपका जो भी मतलब किस नया पंचायत या किस गाउं के आप न deixa लिएगा निवासी है वो सारे चीजें लिख देंगे उस में उसके साथ आप इंडिकेट का लिजएगा यानि कि जैसी कि हमारे जो किसान भाई होते हैं बहुत से जगां की मिट्कत्टा करते हैं आपने खेत में जैसे एक खेट हुआ उसके बाद उनके बहुत से किसानों के अलग-अलग खेट होते हैं तो वहाँ-वहाँ की मिट्टीजे लेते हैं तो उसका इंडिकेशन के लिए आप लोग नोट कर लेजेगा कि यह तालाप के पास वाला प्लाट है कि आपके पास नीम के खेट वाला प्लाट है जो भी हमारे किसान भाई होते हैं उनके जो भी खेट होते हैं वो अपने खेट को नाम से दर्साय रहते हैं तो वो नाम आप इंडिकेट कर लिजेगा जिससे आपको जो मिर्दा नमूना का रिजल्ट आए उसमें उस फसल में आपको उप्योग करने से कोई दिक्कत या समस जाना हो यह सारी चीजे लेखने के बाद आपको एक चीज का और ध्यान लखना है आपने जिस फसल की जिस खेट की मिट्टी की जाच करवा रहे हैं उस खेट में आपने पहले कौन सी फसल ली थी इससे पहले कौन सी फसल ली थी वो आपको उसमें नोट करना है उसके बाद आप अपने खेत में अगली कौन सी फसल लेंगे वो आप उस पेपर में नोट करके किरसी विभाग के स्वायल टेस्टिंग डिवीजन यानि मिर्दा परिछण केंदर में आप इसको दे देंगे और दो से चार दिन के मीतर आपको जो भी आपके छेतर के किरसी मित्र होंगे किसान मित्र होंगे वो आपको ये जो स्वायल हेल्थ कार्ड आपको लाके दे देंगे जिससे में आपको आपकी मित्टी के प्राथमिक पोसक्त्तो जैसे सीचो की मात्रा उसमें कमपोश्ट खाड की मात्रा एन पीके की मात्रा सुच पोसक्त्त की मात्रा उसके अंदर जो भी चीज़े हैं वो सारी चीज़े उसमें मेंसन होंगे उसके साथ साथ आप जो अपनी अगली फसल लगाओगे उसके बारे में भी जो प्रति हेक्टियर की दर्स से उसमें जिन जिन पोसकत्तो किया सकता होगी पूरी मात्रा उसमें दर्साई गई होगी और उस हिसाब से अगर हमारे किसान भाई उप्योग करते हैं अपनी फसल में तो उनको कम मात्रा में रासानिक खाद और कीटना सक का उप्योग करना पड़ेगा और उनकी लागत भी कमाएगी और उनकी पैदावार में बृध्धी हो इसके लिए थोड़ी सी सावधानी है वो थोड़ी सी सावधानी आप ध्यान रखना मिर्दा परिच्छन या मिर्दा नमूना लेने से पहले आपको गड़ा तयार करें उसके उपर के जो घास फूस हैं उन घास फूस को आपको हटा देना है और घास फूस को अठाने के बाद या फिर वहाँ पे कोई कंकर पत्थर हैं तो उन कंकर पत्थर को भी आप हटा के आप वहाँ का मिर्दा नमूना लेंगे इस तरीके से आप मिर्दा नमूना लेके आप अपने फसल की और मिट्टी की जाँच करवा सकते हो तो जैसे कि आप अपने सरीर का जांच करवाते हो तो उसमें आपको पता चलता है कि हमें इस पोसक्त करेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा